दोस्तों आज मैं आप लोगों को चिंपैंजी के बारे में कुछ रोचक जानकारिया दूँगा तो चलिए शुरू करते हैं चिंपैंजी हमारे सबसे करीबी रिस्तेदारों में से एक हैं जिनका DNA हमारे DNA से करीब 98 प्रतिशत मैच होता है इनकी उचाई खड़े होने पर करीब 5,5 फीट तक होती है और इनका वजन करीब 70 किलो ग्राम तक होता है चिंपैंजी का जंगल में आउस्तन जीवनकाल करीब 40 साल तक का होता है वहीं कैद में रहने वाले चिंपैंजी करीब 50 से 60 साल तक जीवित रह सकते हैं वैसे तो चिंपैंजी बंदरों की तरह एक पेड से दूसरे पेड पर खूटते रहते हैं पर वो चाहे तो हम इंसानों की तरह दो पैरों पर भी चल सकते हैं एक दूसरे के साथ बात करने के लिए चिंपैंजी हम इंसानों की तरह ही संवात करते हैं और बिल्कुल हमारी तरह ही चेहरे के हाव भाव बनाते हैं एक चिंपैंजी की देखने की सुनने की और सूंगने की शमता हम इंसानों जैसी होती है चिंपैंजियों के अन्य जानवरों की तरह पूछ नहीं होते हैं वैसे तो ये शाकाहरी होते हैं और 300 से अधिक विभिन्न प्रकार की शाकाहरी चीजे खाते हैं हलाकि या कभी-कभी छोटे संधारी और पंचियों का भी शिकार करते हैं आज पुरी दुनिया में चिंपैंजी की प्रजातियां धीरे-धीरे कम होती जा रही है और इनको एक लुक्त प्रजाती घोशित किया जा चुका है महिला चिंपैंजी अपना अधिकांश समय दूसरी महिला चिंपैंजी के साथ बिताना पसंद करती है चिंपैंजीों को भी इंसानों की तरह कुछ सामानने विमारियां होती हैं लेकिन वो इसका इलाज खुद ही कर लेते हैं क्योंकि इन्हें जड़ी बुटियों का अच्छा ग्यान होता है चिंपैंजी का दिमाग बहुत तेज होता है जिनके कारण उनको साइन लेंग्वेज सिखाया जा सकता है चिंपैंजी जमीन और पेड़ पर दोनों जगें पर रह सकते हैं दिन भर ये जमीन पर रहना पसंद करते हैं और रात की समय पेड़ पर सोते हैं अधिकतर चिंपैंजी समू में रहते हैं जो लगभग सव के आसपास का जुंड होता है इस समू में एक लेडर होता है तो मैंने आपको चिंपैंजी के बारे में कुछ रोचक जनकारिया दी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें धन्यवाद